लैटिन अमरीकी देश अर्जेंटीना में पहले मौसम काफी अनुकूल था और कई क्षेत्रों में अच्छी बारिश होने से सोयाबीन के शानदार उत्पादन का अनुमान लगाया जा रहा था, लेकिन जनवरी के दूसरे पखवाड़े से हालात बदलने लगे। पिछले सप्ताह भी वहां मौसम काफी गर्म एवं शुष्क बना रहा और तापमान बढ़कर उनचास डिग्री तक पहुंच गया। वैसे कोर्डोबा तथा ब्यूनस आयर्स प्रांत के कुछ भागों में बारिश हुई और चालू सप्ताह के अंत तक देश के मध्यवर्ती तथा दक्षिणी क्षेत्र में बौछार पड़ने की संभावना व्यक्त की गई है, जिसे सोयाबीन की फसल को कुछ राहत मिल सकती है, लेकिन अन्य इलाकों में शुष्क एवं गर्म मौसम से फसल को नुकसान होने की संभावना है। अधिकांश संभाग में तापमान 38 से 41 डिग्री के बीच रहने का अनुमान है, जिससे खेतों की मिट्टी से नमी सूखने की तीव्रता बढ़ जाएगी। वहां तत्काल अच्छी बारिश होने की सख्त आवश्यकता है, क्योंकि सोयाबीन की फसल अपनी प्रगति के महत्वपूर्ण चरण में पहुंच गई है। चौदह प्रतिशत क्षेत्र में फसल में दाने लग चुके हैं। आमतौर पर मार्च में वहां सोयाबीन फसल की कटाई तैयारी शुरू हो जाती है, जो मई तक जारी रहती है। ला पंपा तथा ब्यूनस आयर्स प्रांत में नमी का अभाव होने लगा है, जिससे सोयाबीन की उपज दर में कमी आने की संभावना है। नमी के अभाव वाले क्षेत्रों में केवल 36 प्रतिशत सोयाबीन फसल की हालत अच्छी या उत्साहवर्धक है। एक अग्रणी विश्लेषक के अनुसार फिलहाल अर्जेंटीना में 2023 से 24 सीजन के लिए सोयाबीन का उत्पादन अनुमान 520 लाख टन के पिछले स्तर पर बरकरार रखा गया है, लेकिन यदि शीघ्र ही समूचे देश में अच्छी वर्षा नहीं हुई और तापमान ऊंचे स्तर पर बना रहा तो उत्पादन अनुमान में कटौती का सिलसिला शुरू हो सकता है। राष्ट्रीय स्तर पर वर्तमान समय में सोयाबीन की 14 प्रतिशत फसल को काफी कमजोर या खराब स्थिति में आंका जा रहा है, जबकि 50 प्रतिशत के सामान्य एवं 36 प्रतिशत फसल को शानदार हालत में माना जा रहा है। शानदार स्थिति वाली फसल की रेटिंग पहले 44 प्रतिशत आंकी गई थी, मगर वर्षा के अभाव एवं अत्यंत ऊंचे तापमान से इसमें कटौती हो गई। अर्जेंटीना संसार में सोयाबीन का तीसरा सबसे प्रमुख उत्पादक एवं निर्यातक देश है, जबकि सोया तेल एवं सोया मील के निर्यात में परंपरागत रूप से प्रथम स्थान पर रहता है। भारत में सोयाबीन तेल का सर्वाधिक आयात अर्जेंटीना से ही किया जाता है। पिछले साल भयंकर सूख पड़ने से अर्जेंटीना में सोयाबीन का उत्पादन बहुत घट गया था। Bureau report, Market Times TV.